नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं TATA METALIKS LTD के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं कंपनी के रिजल्ट्स को। आपको बता दें यहाँ पर जो आंकड़े दिए गए हैं वो हैं लाख में। बात कर लेते हैं हम कंपनी के रिजल्ट के फॉर्मेट की। तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिखाई दे रहा है वो दिसंबर 20 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम है वो सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं दिसंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट। तो बात करते हैं हम टोटल इनकम की। दिसंबर 20 क्वार्टर में इनकम थी बावन हज़ार आठ सौ तैंतीस लाख की। सितंबर 21 क्वार्टर में ये हुई चौंसठ हज़ार सात सौ छियानवे लाख की और दिसंबर 21 क्वार्टर में टोटल इनकम रही उनहत्तर हज़ार तीन सौ बारह लाख की। तो दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें टोटल इनकम बढ़ती हुई नजर आ रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ भी हमें इनकम में वृद्धि होती हुई दिखाई देती है। अब हम बात कर लेते हैं एक्सपेंसेस की। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। दिसंबर 20 क्वार्टर में एक्सपेंसेस थे इकतालीस हज़ार नौ सौ सैंतीस लाख के, सितंबर 21 क्वार्टर में ये हुए छप्पन हज़ार छः सौ पंचानवे लाख के और दिसंबर 21 क्वार्टर में एक्सपेंसेस रहे चौंसठ हज़ार दो सौ तिरासी लाख के। तो यहाँ पर अगर हम दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर ईयर ऑन ईयर में देखें तो यहाँ पर हमें एक्सपेंसेस बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ भी जो हमें एक्सपेंसेस है उसमें वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट के बारे में। तो बात करते हैं हम fifth number point profit before tax की। दिसंबर 20 क्वार्टर में दस हज़ार आठ सौ छियानवे लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। सितंबर 21 क्वार्टर में ये आठ हज़ार एक सौ एक लाख के हो गए और दिसंबर 21 क्वार्टर में पाँच हज़ार उनतीस लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स रह गए। तो दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में देखें तो हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ भी हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कमी होती हुई दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के नेट प्रॉफिट या नेट लॉस जो हुए हैं उनकी। तो नाइन्थ नंबर पॉइंट है, सबसे नीचे दिया गया profit for the period oblique year. December 20 quarter में 7,518 लाख के नेट प्रॉफिट थे। सितंबर 21 क्वार्टर में ये पाँच हज़ार चार सौ बासठ लाख के हो गए और दिसंबर 21 क्वार्टर में तीन हज़ार पाँच सौ पैंसठ लाख के नेट प्रॉफिट हो गए। तो यहाँ पर अगर हम दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर ईयर ऑन ईयर में देखते हैं तो हमें प्रॉफिट में कमी होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ भी हमें जो नेट प्रॉफिट है वो घटते हुए दिखाई दे रहे हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में। तो ओवरऑल अगर हम रिजल्ट्स की बात करते हैं तो हमें कंपनी का ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट और क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रॉफिट दोनों ही घटता हुआ नजर आ रहा है। ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों में ही हमें कंपनी का परफॉर्मेंस कमजोर होता हुआ दिखाई दे रहा है। धन्यवाद।